ईमली कहानी में एक प्रमुख मोड़ की उम्मीद कर रही है, क्योंकि मालिनी की शिकार की कहानी सभी को अंधा कर देती है। त्रिपाठी उसे अपनी बहू के रूप में घोषित करते हैं और इमली को जाने के लिए मजबूर करते हैं। उसी समय इमली का दिल टूट जाता है और यह जानकर तबाह हो जाता है कि आदित्य ने उसका भरोसा तोड़ा और मालिनी के साथ संबंध बना लिया। आदित्य उसे रोकने के लिए पागल हो जाता है, लेकिन घर छोड़ने का उसका फैसला अपरिवर्तित रहता है। इस प्रकार इमली आदित्य के साथ सभी संबंधों को तोड़ देती है और त्रिपाठी के घर को हमेशा के लिए छोड़ देती है। और यह तब होता है जब मालिनी अनु के साथ अपनी बड़ी जीत का जश्न मनाती है। दिलचस्प बात यह है कि देव के अलावा और कोई नहीं है जो पहले पूरी वन नाइट स्टैंड स्टोरी के पीछे मालिनी के गंदे गेम प्लान पर शक करेगा। मालिनी का घिनौना सच इमली के एक्सेप्टेंस के बाद ही सामने आएगा और हम यह जानने के लिए बहुत उत्साहित हैं कि आदित्य उसे त्रिपाठी हाउस से कैसे बाहर निकालेंगे। इमली को सबसे भयानक ट्विस्ट में से एक दिखाई देगा और वह है मालिनी की गर्भावस्था। इमली टूटे दिल के साथ त्रिपाठी के घर से निकल जाती है। हालांकि जल्द ही उसे सत्यकाम के मामले में मालिनी के खिलाफ मजबूत सबूत मिलते हैं और इस तरह वह मालिनी को जेल में डालने के लिए सबूत के साथ लौटती है। हालांकि उसके लिए कोई कार्रवाई करने में बहुत देर हो चुकी है क्योंकि मालिनी अब आदित्य के बच्चे के साथ गर्भवती है। आदित्य इमली से सबूत लेता है और जब मालिनी पीछे से आती है और अपनी गर्भावस्था की घोषणा करती है तो वह कोई कार्रवाई करने से इनकार कर देती है। इमली को बड़ा झटका लगता है जब मालिनी उससे सवाल करती है कि वह जेल में त्रिपाठी परिवार के बच्चे को जन्म कैसे दे सकती है। अब जब मालिनी आदित्य के बच्चे को अपने गर्भ में ले जा रही है तो आदित्य केवल इमली को पीछे धकेलता है क्योंकि वह नई जिम्मेदारी को नजरअंदाज नहीं कर सकता। क्या इमली उसे हमेशा के लिए बाहर निकलने के लिए चिन्हित करेगी?